अयि गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि
लाल रंग से सजा है माँ का दरबार, हर्षित है मन, पुलकित है संसार। अपने पावन कदमों से आए माँ हम सभी के द्वार। आप सभी को मुबारक हो नवरात्रि का त्योहार।
नवरात्रि के इस पावन पर्व पर आप सभी को प्रशांति निलयम से सप्रेम साई राम।
साई राम। नवरात्रि एक ऐसा त्यौहार जो उत्तर से दक्षिण तक और पूर्व से पश्चिम तक हम सभी को जोड़ के रखता है। और बात जब हमारे भगवान श्री सत्यसाई के पुण्य पवित्र धाम पुट्टपर्ती की हो तो यहाँ नवरात्रि की रौनक देखते ही बनती है। यह साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे के दशक से नहीं बल्कि चालीस के दशक से ही अत्यंत धूमधाम से मनाई जा रही है। चालीस के दशक में सन 1946 में जब हमारे स्वामी मात्र 20 वर्ष के नवयुवक हैं, तभी से यहाँ नवरात्रि अत्यंत धूमधाम से मनाई जा रही है। श्रीमती विजयम्मा गारू जी अपनी पुस्तक अन्यथा शरणम नास्ति के जरिए हम सभी को बताती हैं कि किस तरह उन्होंने अपने समस्त परिवार के साथ सबसे पहले सन 1946 में नवरात्रि का त्यौहार यहाँ धूमधाम से मनाया। वे इतने सुंदर तरीके से वर्णन करती हैं कि यहाँ दसों दिन इतनी रौनक थी। उन वे बताती हैं कि नवरात्रि के लिए बेंगलोर से, हैदराबाद से फूल वाले, पालकी वाले सभी लोग आए थे और भिन्न भिन्न प्रकार से भगवान के रथ सजाए जाते थे। तो चलिए समय चक्र में हम पीछे चलते हैं और पुराने मंदिर जिसे पाथ मंदिर कहा जाता है वहाँ हम सभी बैठ जाते हैं। और जिस तरह विजयम्मा जी बताती हैं कि वे बैठी हुई हैं और भगवान के दर्शनों का इंतज़ार कर रही हैं और सोच रही हैं कि आज भगवान के दर्शन, उस साई माँ के दर्शन उन्हें किस रूप में होंगे, क्या वे रेशमी वस्त्रों में आएंगे या सूती वस्त्रों में आएंगे। तो चलिए हम सभी स्वयं विजयम्मा जी से जानते हैं कि उस पहले दिन की नवरात्रि का उनका अनुभव कैसा था।
स्वामी ने पिताजी से कहा, रुक जाइए, दशहरा पर्वोत्सव मनाया जाएगा, देखकर घर जाना। पिताजी ने कहा, अहो भाग्य स्वामी, आश्रम के पूजा मंदिर में शिरडी sai baba, राम, कृष्ण, शिव, दुर्गा इत्यादि सभी मूर्तियां रखते थे, जिसमें शिरडी साई की मूर्ति सबसे आगे रखते थे। दशहरा शुरू होते ही कुछ देर भजन करने के पश्चात दशहरा पर्व पहली बार किस प्रकार मनाया जाएगा, स्वामी इसके बारे में बताने लगे।
सभी साई भक्तों के मन में इस बारे में जानने की बड़ी उत्सुकता थी। पर्वोत्सव आसन्न हुआ। स्वामी ने कहा, बंगलुरु से फूल वाले आ रहे हैं, पालकी बनाएंगे। फूल वाले पालकी को सुंदर सुंदर रंग बिरंगे फूलों से सूर्य रथ की तरह सजाते थे। उस पहले दिन सुबह से ही हम सब तैयार होकर बड़ी बेसब्री से स्वामी के बाहर आने का इंतजार करने लगे। एक दो घंटे बीत गए। भक्तों की उत्सुकता बढ़ती जा रही थी। स्वामी को तैयार होने में इतनी देर क्यों हो रही है? कई वर्षों से स्वामी सूती कुर्ता पहनते थे। माँ की इच्छा थी स्वामी सिल्क कुर्ता पहने। अनेक रंगों में सिल्क कुर्ता सिलवाया गया। काले घने घुंघराले बाल काफी ऊंचे व घने थे। बाईं तरफ से मांग निकालकर कंघी करने पर स्वामी सुंदर मनोहर बाकी नौजवान लगते थे। जब पहली बार दूध की तरह सफेद सिल्क कुर्ते में बाहर आए तो सबकी निगाहें उनकी दिव्य अलौकिक अति आकर्षक मुखड़े पर गड़ गई। हमें भय था कि कहीं उन्हें हमारी नजर ना लग जाए, लेकिन यहाँ तो उल्टा हो रहा था। उनकी कृपा दृष्टि हम सब पर करुणा और खुशी बरसा रही थी। सचमुच यह निर्विवाद सत्य है कि हजारों जन्मों में अर्जित पुण्य फल के बदले इस अद्भुत दृश्य का साक्षी होने का स्वर्णिम अवसर हमें प्राप्त हुआ है। शुद्ध शीर धवल सफेद धोती पर तेज सफेद चमकदार सिल्क कुर्ता और हिम फलक जैसे जगमग करते श्वेत वस्त्र मुकुट पहने हुए थे। हमें पता नहीं, शायद कहीं से इंतजाम हुआ हो। सिर पर धारण कर मंदस्मित मुस्कान के साथ जब धीमे धीमे चलते हुए बाहर आए, तब सबकी आंखें आश्चर्य और आनंद से फटी की फटी रह गई। क्या अद्भुत विस्मयकारी सौंदर्य राशि, अति मनमोहक लावण्य रूप नयनों के द्वार से उतरकर सीधे हर एक के हृदय मंदिर में प्रतिष्ठित हो रहे थे। बाएं हाथ से जरा कुर्ता ऊपर उठाकर चल रहे थे तो लगता था संपूर्ण सौंदर्य राशि देवता रूप आकार धारण कर त्रिलोक के स्वामी के रूप में साक्षात प्रकट हुए हों। लग रहा था एक अति सुंदर सौभाग्यवती स्त्री परम पावन शुभ बेला में जगदम्बिका बाल त्रिपुर सुंदरी बनकर अति दुर्लभ दर्शन देकर ममता की वर्षा कर रही है। स्वामी ने सबसे पूछा, ऐसे क्या देख रहे हो? अब क्या कहे कोई, सबके हृदय में तो सुंदर सुंदर भाव उमड़ रहे थे, पर किसी को अभिव्यक्त करने के लिए शब्द ही नहीं मिल रहे थे, क्योंकि ये अद्भुत मनोरम दृश्य वर्णनातीत था। संक्षिप्त में सब हाथ जोड़कर बस इतना ही कह पाए, स्वामी आज आप अति सुंदर लग रहे हैं। स्वामी बोले, अच्छा सच में ऐसा है, ठीक है।
अब सारी स्त्रियों ने वाद्यों सहित मंगल गीत गाए, रोली तिलक कर नजर उतारी, बलैया ली, फिर आरती उतारी, नारियल फोड़ा, स्वामी को आदर सहित सुंदर सजी धजी पालकी पर जो सुगंधित छोटे बड़े नाना प्रकार की रंग बिरंगे फूलों से आच्छादित थी, उस पर आसीन होने के लिए अनुरोध किया। स्वामी के आसीन होते ही सारा जनसमूह, बच्चे, बूढ़े, जवान, स्त्री, पुरुष, नृत्य और हर्ष उल्लास के साथ मुक्त कंठ से भगवान श्री सत्यसाई बाबा की जय आदि जय जयकार से जय घोष करने लगे। इस जय घोष से सारा वातावरण गूंजने लगा, प्रतिध्वनित होने लगा। हर्षोल्लास से ऊर्जित वातावरण में स्वामी के पालकी पर आसीन होते ही नेपथ्य के चित्रपट पर सुंदरता का रिक्त स्थान जो अपूर्त रह गया था, वह संपूर्ण होकर नैसर्गिक छटा बिखेर रहा था। पुलकित होकर पालकी ढोने हेतु हैदराबाद से आए हृष्ट-पुष्ट, बलिष्ठ, अनुभवी जवान अति तीव्र हर्ष उल्लास के साथ अपने बलिष्ठ कंधों पर लेकर धीरे धीरे आगे बढ़ने लगे। इस सुंदरता एवं हर्ष के उत्कर्ष को पुस्तक के कितने ही पृष्ठों से सविस्तार वर्णित किया जाए, अधूरा ही होगा।
स्वामी कहते हैं कि यही शक्ति हम सभी में कुंडलिनी शक्ति के रूप में मूलाधार चक्र में विराजमान है, लेकिन ज्यादातर लोगों में ये निष्क्रिय अवस्था में है, यानी डॉर्मेंट है। और यदि हमें इस दैवी शक्ति को जागृत करना है तो ये केवल साधना द्वारा ही संभव हो सकता है। नवरात्रि पर्व इसी साधना को उजागर करती है। ये पर्व एक अनुस्मारक है, यानी रिमाइंडर है। जब हम नौ दिनों तक पूरी श्रद्धा और भक्ति के साथ देवी की साधना करते हैं, तब हमारे मन, बुद्धि और इंद्रियां एकाग्र हो जाती हैं, जो इस शक्ति को जागृत करने में सहायक सिद्ध होती हैं। प्रशांति निलयम में मनाई जाने वाली नवरात्रि तीन भागों में बटी है। ये एक सुंदर सी नदी की तरह देवी की आराधना से शुरू होकर वेद पुरुष सप्ताह ज्ञान यज्ञ से गुजरती हुई सीधा जाके विजयादशमी में समा जाती है। इसका एक आंतरिक अर्थ भी है। ये तीन योगों को दर्शाते हैं। जब हम देवी भागवत का पाठ करते हैं तो ये भक्ति योग को दर्शाता है। जब वेद पुरुष सप्ताह ज्ञान यज्ञ के दौरान महान विद्वान पंडित अपने ज्ञान के द्वारा हमारा मार्गदर्शन करते हैं तो ये ज्ञान योग को दर्शाता है। और नवरात्रि का अंतिम चरण विजयादशमी, जिस दिन हम अपनी अवगुणों की, दुर्गुणों की आहुति देते हैं, तो ये कर्म योग को दर्शाता है। तो नवरात्रि के बारे में और भी जानने के लिए हमारे साथ बने रहिए। जय साई राम।
దేవి నవరాత్రములు అనగా ఏమిటి ఈ యొక్క అర్థము?
देवी नवरात्रि का क्या अर्थ है?
నవరాత్రములు అనగా తొమ్మిది రాత్రులు.
इस नवरात्रि का अर्थ है नौ रातें।
రాత్రి అనగా ఏమిటి?
रात से आपका क्या मतलब है?
చీకటితో కూడినటువంటి దానిని రాత్రి అంటాం.
रात अंधकार से जुड़ी है।
చీకటి అనగా ఏమిటి?
अंधकार से आपका क्या मतलब है?
అజ్ఞానమే చీకటి.
अज्ञान अंधकार है।
కనుక మానవత్వములో తొమ్మిది రకములైనటువంటి చీకట్లు ఆవిర్భవించినాయి.
मनुष्य नौ प्रकार के अंधकार से ग्रस्त है।
ఈ తొమ్మిది విధములైనటువంటి యొక్క అహంకారములే మానవుని ఆవిర్భవించినటువంటి చీకట్లు.
अहंकार के नौ प्रकार या अहंकार के विभिन्न रूप ही रात के नौ प्रकार हैं।
ఇట్టి నవరాత్రులను మనము ప్రకాశవంతంగా చేసుకునవలనన్నా దేవీ నవరాత్రులు. దేవి అనగా ఏమిటి?
यदि आप अपने नौ रातों को रोशन करना चाहते हैं तो आपको देवी संकल्प लेना होगा। देवी कौन है?
పార్వతీ పరమేశ్వరుడు అన్నారు.
पार्वती परमेश्वर,
లక్ష్మీ నారాయణుడు అన్నారు.
लक्ष्मी नारायण,
సరస్వతి బ్రహ్మ అన్నారు.
सरस्वती ब्रह्मा।
అనగా ఈ పార్వతి పరమేశ్వరుడికి ముందుగా పార్వతిని ఎందుకు పెట్టాడు?
परमेश्वर से पहले पार्वती का नाम क्यों दिया गया है?
నారాయణునికి ముందుగా లక్ష్మిని ఎందుకు పెట్టాలి?
नारायण से पहले लक्ष्मी क्यों आनी चाहिए?
బ్రహ్మకు ముందుగా సరస్వతిని ఎందుకు పెట్టాలి?
ब्रह्मा से पहले सरस्वती का नाम क्यों आना चाहिए?
అనగా మానవుడు మొట్టమొదట శక్తిమయంతో ప్రారంభమయ్యాడు.
इसका मतलब यह है कि मनुष्य का जीवन शक्ति से शुरू हुआ है।
శక్తి అనగా
शक्ति का अर्थ है
దుర్గా, లక్ష్మి, సరస్వతి ఈ మూడింటి యొక్క స్వరూపమే ప్రకృతి యొక్క శక్తులు.
प्रकृति की तीन प्रकार की शक्तियां हैं, दुर्गा, लक्ष्मी, सरस्वती।
కనుకనే ప్రకృతి పరమాత్మ అన్నారు. అనగా ప్రకృతియే శక్తి, పరమాత్ముడే శక్తిని అరికట్టుకున్నటువంటి వాడు.
इसीलिए कहा जाता है कि एक प्रकृति होती है और एक सृष्टिकर्ता। प्रकृति का नियंत्रण सृष्टिकर्ता ही करते हैं।